आज सोमवार है तो मॉर्निंग में जल्दी उठना हुआ क्योंकि आज सबके व्रत होते हैं ना तो आज थोड़ा सा काम बढ़ जाता है। तो फटाफट से उठ के मैंने जल्दी से पहले सारी सफ़ाई करी और आज ना मेरी एक्सरसाइज नहीं हो पाई थी क्योंकि काम थोड़े ज़्यादा थे और एक्सरसाइज अगर मैं करती तो मैं सारे कामों के लिए लेट हो जाती। तो बस फटाफट से मैंने सारी सफ़ाई करके मैं नहा के आ गई थी और आकर के मैंने अपने भगवान जी को स्नान कराया और जो नए वस्त्र लाई थी वो सारे उनके वस्त्र पहना के उनका अभिषेक करा और उनको जो भी फूल थी, मालाएँ थी, वो सारे अर्पण करके अपनी जो पाठ होता है, जो मैं करती हूँ, जो मैंने अभी आपके साथ शेयर भी किया था लास्ट वीडियो में, वो सारे मैंने अपने पाठ करे और उसके बाद मैं आ गई थी किचन में नाश्ते की तैयारी करने। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल के थोड़े से मूंगफली के दाने फ्राई कर लिए थे, क्योंकि मूंगफली के दाने वैसे भी चाय के साथ खा लिए जाते हैं और कुछ मैं आगे एक नमकीन बनाऊंगी व्रत की, उसमें भी मुझे ज़रूरत होगी, इसलिए मैंने एक साथ ही सुबह से शाम तक के लिए फ्राई कर लिए थे। और फिर इसके बाद इसी में मैंने थोड़े से मखाने भी फ्राई कर लिए थे। मखाने भी सबको अच्छे लगते हैं और इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डाल के। और इधर मैंने ना भोग के लिए खीर भी बनने रख दी थी। और यहाँ जो मैंने खीर बनाऊंगी, मैं मखाने की और ड्राई फ्रूट्स की खीर बनाऊंगी, उसके लिए मैंने मखाने पीस के रख दिए हैं और थोड़ी सी मेवा मैंने कस ली है। वैसे तो मेरे पास कसी हुई रहती है, पर इस समय ख़त्म हो गई थी तो मैंने एक्स्ट्रा ही कस ली, थोड़ी सी इसमें डाल दी और बाकी मैंने उठा के रख दी। इसमें ना मैंने बादाम काजू एक साथ ही कर लिए थे, इसलिए मैंने इनको पहले अच्छे से मिक्स करा, उसके बाद मैंने इसको खीर में ऐड करा। थोड़ी सी बनाई थी बस भोग के लिए भगवान जी के। मखाने मुझे थोड़े से ज़्यादा लग रहे थे तो मैंने थोड़े ही डाले। और ये हमारी खीर बन रही है यहाँ पे भोग की भगवान जी की। मखाने हो चुके थे, इसके बाद अब मैं बना रही हूँ आलू की नमकीन। तो यहाँ मैंने पहले आलू को कद्दूकस कर लिया है। बस कद्दूकस करते हुए ये ध्यान रखें मोटा वाला कद्दूकस हो, महीन छेद उसके नहीं हो। और कद्दूकस करके इसको इतना वॉश करना है कि इसका जो सफ़ेद पानी होता है ना वो पूरी अच्छी तरीके से निकल जाए। उसके बाद घी में हमको इसको थोड़ा सा डालना है, मतलब इतना कि अच्छे से भुन जाए। और इसको ना खूब जब तक कि कुरकुरी हो तब तक हमें इसको लो मतलब मीडियम फ्लेम पे इसको भूनना है।
और ये ना बहुत इजी है, आराम से बन जाती है और बहुत अच्छी लगती है, टेस्टी भी लगती है। ये देखिए ब्राउन हो गई, बहुत कुरकुरी हो गई और बस इसको इस स्टेज पे निकाल लेंगे। ये देखिए बन के तैयार है हमारी नमकीन। अब इसमें ऐड करूँगी मैं थोड़े से मूंगफली के दाने जो मैंने भुने थे ना, तो थोड़े से मूंगफली के दाने मैं इसमें ऐड कर दूँगी। देखिए जब व्रत होता है ना फिर हमें सोचना पड़ता है कि जैसे चाय के सा, साथ में अब रोज़ ही मखाने और मूंगफली के दाने अच्छे नहीं लगते, तो मैंने सोचा इस बार कुछ नया ट्राई करते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा सेंधा नमक और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। आप चाहें तो इसको इकट्ठी बना के भी स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और ये देखिए बनके तैयार है हमारी नमकीन। इसके बाद मैंने और ये देखिए किचन की हालत क्या हुई है, काम तो इतना हो गया पर किचन भी देखिए कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। अब इसको मुझे ना एक लाइन से यहाँ से लेके ऐसे चलना है और ये सिंक तक जाके यहाँ पे क्लीन होगा, क्योंकि थोड़े से बर्तन हैं वो भी मुझे क्लीन करने हैं। और इसके बाद मैंने थोड़े से आलू चाट आलू बनाए थे, इसमें मैं थोड़ा सा घी डाला और उसमें ज़रा सा जीरा ऐड करा और इसमें डाले मैंने आलू उबाल लिए थे, इसको फोड़े नहीं है, चाकू से कट कर लिए हैं और इसको अच्छे से पहले हम फ्राई करेंगे। इसमें मैंने हरी मिर्च ऐड नहीं करी है, आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा जाएगा सेंधा नमक और इसको ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़े से मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने जब हम आलू में डालते हैं ना तो बहुत अच्छे लगते हैं खाते टाइम, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेरे यहाँ तो सबको बहुत अच्छे लगते हैं। तो मूंगफली के दाने डाल के ना मैंने इस आलू को अच्छे से मिक्स करा। अब मैंने धनिया की चटनी बनाई थी व्रत वाली, इसमें ना नींबू डाला है और जीरा नमक बस, और इसको डाल के इस आलू में मिक्स कर दीजिए और बन गए हमारे चाट वाले आलू व्रत के। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी आपको ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी तो एक लाइक और शेयर ज़रूर।